हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का optimum Education Guidance पे स्वागत है। मैं दिलीप कुमार यादव। आज हम classification का पार्ट टू पढ़ेंगे। हमने कल classification का एक चैप्टर पढ़, यानी कि एक एमसीक्यूज पढ़ लिया है। उस पर हमने काफ़ी क्वेश्चनों का डिस्कस किया है और बाकी जो बचे हुए थे उनको आज करते हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी वो पहली वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लें, ठीक है। हाँ, और अगर और अगर अभी आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, वहाँ से आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा और जो इसकी पीडीएफ है हम वही टेलीग्राम चैनल पे डाल देते हैं, ठीक। और भी जो नोट्स वगैरह हैं वो भी हम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक। तो चलिए क्वेश्चनों की ओर चलते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि इक्विसिटम के तने में कोटकी नलिकाएं कैरिनल कैनाल्स पाई जाती हैं। तो जो कैरिनल कैनाल्स है इक्विसिटम में, वह किस में पाई जाती है? संवहन पूल में या वलकुट में या पिथ में या इनमें से सभी में? तो जो इक्विसिटम के तने में जो कूट की नलिकाएं हैं, जिसे अपन क्या बोलते हैं, कैरिनल कैनाल्स कहते हैं, ये कहाँ पाई जाती हैं? ये वेस्कुलर बंडल में पाई जाती हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर। किसमें पाई जाती हैं? वेस्कुलर बंडल में पाई जाती हैं। और बात करें कि जो वेस्कुलर बंडल है, वेस्कुलर बंडल में क्या-क्या प्रेजेंट होता है, तो इसमें जाइलम और फ्लोएम, तो इसमें जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है। और बात करें अगर कैम्बियम की, तो इसमें कैम्बियम क्या होता है? एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है। अब ये जो कैरिनल कैनाल्स है, ये कैरिनल कैनाल्स बनती कैसी हैं? तो क्या होता है कि जो प्रोटोजाइलम होता है, प्रोटोजाइलम क्या होता है कि ये छोटे-छोटे भागों में अलग हो जाता है और क्या कर लेता है, एक कैनाल का रूप धारण कर लेता है, एक कैनाल बना लेता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कैरिनल कैनाल्स बोला, बोला जाता है, ठीक। ये ऐसे प्रोटोजाइलम जो होते हैं छोटे-छोटे भागों में अलग हो जाएंगे और ये ऐसे कैनाल्स का रूप धारण कर लेते हैं, ठीक, जिसे कैनाल्स यानी इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि वे कैनाल्स बन जाती हैं, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कैरिनल कैनाल्स कहा जाता है, ठीक। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ गया, ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि इक्विसिटम के किस भाग में कैराइनल कैनाल पाई जाती है? प्रोटोजाइलम में, फ्लोएम में या कॉर्टेक्स में या पिथ में? तो देखो अभी हमने बताया था कि जो कैरिनल कैनाल्स होती हैं वह कैसे बनती हैं कि प्रोटोजाइलम के, जब प्रोटोजाइलम का भाग अलग-अलग हो जाते हैं और वो इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि किसका रूप धारण कर लेती है, एक कैनाल का, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कैराइनल कैन, कैराइनल कैनाल्स कहते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, ए नंबर, प्रोटोजाइलम।
राइट। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे क्लब मास कहा जाता है? सिलेजिनेला को, इक्विसिटम को, या लाइकोपोडियम को, या इनमें से कोई नहीं? तो जो क्लब मास है, क्लब मास किसको कहा जाता है? अगर बात करें हम सिलेजिनेला की, तो सिलेजिनेला को क्या बोलते हैं? सिलेजिनेला को अपन लघु, लघु क्लब मास कहते हैं, या इसी को स्पाइक मास भी कहते हैं। और जो बात करें क्लब मास, तो क्लब मास किसको कहते हैं? तो लाइकोपोडियम को। लाइकोपोडियम को क्या कहते हैं? क्लब मास कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? सी नंबर। सी अपना राइट आंसर हो गया, लाइकोपोडियम को क्लब मास कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम अपन। निम्नलिखित में से कौन जलीय टेरिडोफाइट है? तो जो जलीय टेरिडोफाइटा है इसमें से कौन है? लाइकोपोडियम, एजोला या एक्विसिटम या टेरिस। तो बता दें कि जो जलीय टेरिडोफाइटा है वह कौन है? एजोला है। एजोला कैसा है? एक जलीय फर्न होता है। कैसा होता है? यह एक जलीय फर्न है। इसमें क्या होता है कि जलीय फर्न है, इसमें क्या है कि एक एनाबीना नामक की, कौन सी? एनाबीना नामक की एक ब्लू ग्रीन एल्गी पाई जाती है। ये अब जो एनाबीना नामक की ब्लू ग्रीन एल्गी है, ये काम क्या करती है? तो क्या करती है? ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में काम करती है। जब नाइट्रोजन फिक्सेशन में काम करती है तो उसके इसी सहजीवी संबंध के कारण इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, इसका उपयोग कहाँ किया जाता है? धान के खेतों में किया जाता है, धान के खेतों में करते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर, कि जो जलीय टेरिडोफाइटा कौन है? एजोला है, राइट। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं कि मार्सिलिया में स्टील होता है, सोलेनो स्टील या प्रोटो स्टील या एम्फीफ्लोइक स्टील या एम्फीफ्लोइक साइफोनो स्टील या उपयुक्त में से सभी। तो जो मार्सिलिया है, मार्सिलिया में कौन सी स्टील पाई जाती है, कौन सी, किस प्रकार की स्टील पाई जाती है? तो जो मार्सिलिया है, मार्सिलिया में एम्फीफ्लोइक साइफोनो स्टील पाई जाती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या है? सी। अब ये एम्फीफ्लोइक साइफोनो स्टील होती क्या है? तो क्या होता है कि जो एम्फीफ्लोइक साइफोनो स्टील होता है, इसमें क्या होता है कि जो जाइलम होता है।
यानी कि जाइलम यहाँ पाया जाएगा, ठीक, यहाँ पे जाइलम होगा और जाइलम के चारों ओर क्या पाया जाता है? फ्लोएम पाया जाता है। तो ये क्या होता है? फ्लोएम, और ये हो गया जाइलम, और इसके मध्य में, इसके मध्य में क्या होता है? पिथ पाया जाता है, मतलब कि इसके मध्य में पिथ होता है और जाइलम, जाइलम के चारों ओर क्या होता है? फ्लोएम होता है। यह किस प्रकार का है? एम्पीफो-, एम्फीफ्लोइक साइफोनो स्टील। और जो सोलेनो स्टील है, ये सोलेनो स्टील क्या है? एक ये साइफोनो स्टील का ही एक प्रकार होता है। कौन? सोलेनो स्टील। और प्रोटो स्टील, प्रोटो स्टील तो हमने उस दिन चर्चा किया था कि यह कैसा होता है, यह पित्त रहित होता है, इसमें मतलब पित्त एब्सेंट होता है। और इसमें क्या होता है? जाइलम अंदर की ओर पाया जाता है और जो फ्लोएम होता है वह बाहर की ओर होता है। किसमें? प्रोटो स्टील में। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया है? सी नंबर, सी अपना इस पे राइट आंसर हुआ। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि राइजोफोर में मिलता है। तो जो राइजोफोर होता है, राइजोफोर किसमें मिलता है? मार्सिलिया में या इक्विसिटम में या लाइकोपोडियम में या सिलेजिनेला में? तो बात करें कि पहले कि ये जो राइजोफोर होता है वो होता क्या है। तो जो राइजोफोर होता है ये क्या होता है, अगर बात करें तो ये पत्ती रहित होता है, यानी कि इसकी जो इसमें पत्ती नहीं पाई जाती है, या रंगहीन होता है, बेलनाकार होता है। देखो इसकी हमने एक संरचना दिखा रहे हैं ये कैसे होता है। तो देखो ये राइजोफोर हो, राइजोफोर कैसा है? यह एक बेलनाकार है, पत्ती रहित है और कैसा है? रंगहीन होता है, ठीक। तो ये किसमें पाया जाता है? तो ये सिलेजिनेला के, सिलेजिनेला के एक पौधे में, यानी कि तने के, देखो द्विशाखित स्थान के, यानी कि जहां पे द्विशाखित होना है यानी कि डिवाइड होना है, उसी के स्थान पर एक क्या पाया जाता है? पत्ती रहित, रंग रंगहीन, बेलनाकार, जिसको अपन क्या बोलते हैं? राइजोफोर कहते हैं। और ये नीचे की तरफ वृद्धि करता है। कहाँ? नीचे की तरफ। देखो ये नीचे की तरफ वृद्धि करता है, ठीक। लेकिन क्या है कि अब ये राइजोफोर होता है, जो राइजोफोर को न तो अब तना मानते हैं और ना ही जड़ माना जाता है, इसको जड़ और तने के बीच की कड़ी मानी जाती है ये। लेकिन इसको कई साइंटिस्ट ने तना भी माना है, कई साइंटिस्ट ने इसको जड़ भी माना है। तो आगे चर्चा करेंगे क्या, किस साइंटिस्ट ने इसको क्या बोला है, ठीक, अगले क्वेश्चनों पे। तो जो राइजोफोर है, राइजोफोर किस में मिलता है? सिलेजिनेला में मिलता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? डी नंबर। और ये अगर बात कर लें कि ये कैसे होता है, तो ये पत्ती रहित होता है, पत्ती रहित होता है, बेलनाकार होता है और रंगहीन होता है।
ठीक, अगला क्वेश्चन है अपना कि किस वैज्ञानिक के अनुसार राइजोफोर ना तो जड़ है ना ही तना, बल्कि यह एक आर्गन सुजेनेरिस है। तो किस साइंटिस्ट ने कहा है कि जो राइजोफोर है ना तो जड़ है ना ही तना, बल्कि यह एक आर्गन सु जेनेरिस है? वांटिगम ने, ट्यूब ने, या हार्वे गिब्सन ने, या बावर एवं गोविल ने? तो किसने कहा है? तो देखो जो बावर एवं गोविल है, बावर एवं गोविल ने इसको क्या बोला है? तो बावर एवं गोविल के अनुसार राइजोफोर न तो, बावर एवं गोविल के अनुसार राइजोफोर ना तो ना तो जड़ है और ना ही तना, ना तो जड़ है और ना ही तना, बल्कि ये क्या है, एक ऑर्गन सु जेनेरिस है। ये किसने कहा है? बॉवर एंड गोवेल ने कहा है। लेकिन अगर बात करें किसकी, ब्रुकमैन की, ब्रुकमैन हो गए और वर्सडेल हो गए तथा कसिक। ब्रुकमैन, वर्सडेल और कसिक, कसिक के अनुसार, इनके अनुसार क्या है कि राइजो, जो राइजोफोर है वह जड़ की अपेक्षा क्या होती है, तने के समान, समानता प्रदर्शित करती है। तो उन्होंने इसको क्या, क्या बोला है, यह एक तना है। लेकिन जो वांटिगम है और हार्वे गिब्सन है, अफॉफ वेबस्टर है और वोक हॉक है, सुसै, सुसैक्स है, इन्होंने क्या कहा है कि राइजोफोर एक जड़ा है, ए, सॉरी जड़ है। तो वुकमैन, वर्सडेल तथा कौशिक ने इसको क्या बोला है, तना बोला है। और बात कर लें कौन कौन, तो हार्वे गिब्सन हो गए, हार्वे गिब्सन हो गए और वांटिगम हो गए, अफ हॉफ वेबस्टर हो गए, स्टीव हो गए। इन्होंने क्या माना है, इसको जड़ माना है। किसको, राइजोफोर। तो अगला क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि आ, किस साइंटिस्ट का, किस वैज्ञानिक ने राइजोफोर को तना माना है, तो किसने, ब्रुकमैन ने, वर्सडेल ने तथा कसिक ने। और किसने जड़ माना है, तो हार्वे गिब्सन ने, वांटिगम ने, अफहॉक वेबस्टर ने और स्टीव ने इसको क्या बोला है, जड़ बोला। लेकिन जो बॉवर एंड गोवेल हैं उन्होंने क्या बोला है कि जो राइजोफोर है वह ना तो जड़ है और ना ही तना, बल्कि यह क्या है, ऑर्गन सु जेनेरिस है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, डी नंबर, डी अपना राइट आंसर हो जाएगा, राइट। अगला है कि जो मूल विहीन फर्न कौन है? तो मूल विहीन फर्न कौन है? टेरिस है या डायोप्टेरिस है या साल्विनिया है या एडिएंटम है। तो जो मूल विहीन फर्न है वह कौन है? तो जो साल्विनिया होती है, साल्विनिया, साल्विनिया में क्या होता है कि जो इसमें वास्तविक रूट नहीं पाई जाती है। इसके पौधे में क्या होता है कि इसमें वास्तविक रूट नहीं पाई जाती, वास्तविक जड़ नहीं पाई जाती। तो इसमें जब वास्तविक जड़ नहीं है तो क्या होता है, इसमें जो फॉल्स जड़ें होती हैं, यानी कि फॉल्स जड़ें कहाँ पाई जाती हैं, तो इसकी पत्ती में, पत्ती की निचली सतह में क्या होता है कि फॉल्स जड़ें पाई जाती है। देखो मैं डायग्राम पे दिखाता हूँ, ये देखो, ये इसकी पत्ती की निचली सतह में ये फॉल्स जड़ें पाई जाती हैं जो किसका काम करती हैं, रूट का काम करती हैं। ठीक, ये दिख रहा ना आप लोगों को सोहरा, तो ये किसमें है, साल्विनिया में। तो साल्विनिया में वास्तविक जड़ें नहीं पाई जाती, इसकी पत्ती की निचली सतह पे क्या होता है कि फॉल्स रूट पाई जाती हैं जो जड़ का काम करती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया, सी नंबर, सी अपना राइट आंसर हुआ, राइट। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन। अगला क्वेश्चन है अपना, टेरिडोफाइट में पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद प्रतिस्थापित किया गया था, ग्रियू द्वारा, बैली द्वारा, जिमरमैन द्वारा या हक्सले द्वारा। तो बात करेगी जो टेरिडोफाइटा में जो पादप शरीर की उत्पत्ति के विषय में टीलोमवाद किसने प्रतिस्थापित किया था, तो वो है जिमरमैन द्वारा। तो किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था, जिमरमैन के द्वारा। तो जिमरमैन ने क्या कहा था कि जिमरमैन ने कहा था कि जो संवहनी प्लांट होते हैं, तो संवहनी प्लांट का जो विकास होता है वह कैसे होता है, एक साधारण द्विशाखित टेरिडोफाइटा की तरह होता है। ठीक, जैसे उन्होंने एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल पे अपनी राइनिया को देख लीजिए। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया, सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। वनस्पतिक सर्प है, बोटेनिकल स्नैक्स किसको कहा जाता है, फंगाई को यानी कवक को, ब्रायोफाइट्स को या टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स को या लाइकेन को। तो बोटेनिकल स्नैक किसको कहा जाता है, तो टेरिडोफाइटा को कहा जाता है। टेरिडोफाइटा को क्या कहा जाता है, बोटेनिकल स्नैक्स, वनस्पतिक सर्प कहा जाता है। और ब्रायोफाइटा को क्या कहते हैं, कहा जाता है? तो amphibian, amphibious of plant kingdom, पादप जगत के उभयचर किसको कहा जाता है? ब्रायोफाइटा को। और बॉटेनिकल स्नैक किसको कहा जाता है? टेरिडोफाइटा को। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। अगला क्वेश्चन है अपना कि सिलेजिनेला में किन लक्षणों की उपस्थिति होती है? आ, हमने कल भी एक इसके बारे में चर्चा किया था कि हेट्रोस्पोरी और होमोस्पोरी, अगर आप लोगों को ध्यान हो तो। तो सिलेजिनेला में किन लक्षणों की उपस्थिति होती है? विषमबाज, विषम बीजाणुकता, सोराई या फ्लोएमी नालरम एवं हेट्रोफिली, या विषम बीजाणुकता, राइजोफोर, लिग्यूलयुक्त पत्तियां एवं ट्रेबिकुली अंतःत्वचा, या उपयुक्त में से दोनों, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सिलेजिनेला कैसा होता है? तो हमने बताया था कि जो सिलेजिनेला होता है वह कैसे होता है? हेट्रोस्पोरी होता है। और सिलेजिनेला में ही क्या ये राइजोफोर भी आते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर, बी अपना राइट आंसर हो जाए। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन कि तरुण पत्तियां कुंडलित होती हैं, young leaves are coiled in. तो जो यंग लीव होती हैं वह किसमें कुंडलित होती है? मार्सिलिया में, साइकस में, या फन में, या उपयुक्त में से सभी। तो जो यानी कि मार्सिलिया की पत्तियां क्या तरुण होती हैं, यानी कि कुंडलित कोलाइडल होती हैं फॉर्म में, या साइकस में, या फर्म में। तो बात करें कि अगर मार्सिलिया की हो गई, साइकस की हो गई, या फर्न की हो गई, तो इन सभी की पत्तियां कैसी होती हैं? कुंडलित होती हैं। जो इनकी यंग लीव्स होती हैं वह कैसी होती हैं? कुंडलित होती हैं। मतलब इनका जो अ, सिरा विन्यास की बात करें तो सिरा विन्यास कैसे होता है? कुंडलीदार होता है। सिरा विन्यास कैसे होता है? कुंडलीदार होता है। अब कैसे देखो, ऐसे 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 इनकी पत्तियां, अगर अपन सपोज करें कि ये ऐसे इस पे लगी हैं तो इनकी पत्तियां ऐसे ऐसे कुंडलित होती हैं। अपन इसको ऐसे मान लेते हैं, ये ऐसे।
ऐसे कुंडलित होती हैं। देखो मैं डायग्राम पे रखा था इसका, हाँ ये देखो इनकी पत्तियाँ कैसी हैं, ये देखो ये कुंडलित है ना, यहाँ पे देखो ये स्पष्ट दिख रहा होगा, ये पूरी ऐसे आके कुंडलित हो गई हैं, यानी कि इनका जो सिरा विन्यास है वो कैसे पाया जाता है, कुंडलीदार पाया जाता है। बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर, इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी नंबर, इसका डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि साबूदाना प्राप्त किया जाता है साइकस से, फर्न से या पाइनस से या मॉस से। जो आप लोग साबूदाना खाते हो तो साबूदाना किससे प्राप्त किया जाता है, तो वह किससे प्राप्त किया जाता है, वह साइकस से। साइकस की एक प्रजाति है कौन सी, साइकस रिवॉल्यूटा, साइकस रिवॉल्यूटा, इससे क्या प्राप्त किया जाता है, साबूदाना। साबूदाना या इसी को क्या बोलते हैं, सैगो। कभी सैगो पूछ ले तो कंफ्यूज मत होना। साबूदाना या साइगो किससे प्राप्त किया जाता है, साइकस रिवोल्यूटा या साइकस से। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, ए नंबर। और ये कैसे होता है, अगर बात करें कि जो साबूदाना होता है वह कैसे प्राप्त होता है, किस रूप में, तो यह स्टार्च के रूप में प्राप्त होता है। ठीक, अगला है कि कोरेलाइड रूट पाई जाती हैं, तो जो कोरेलाइड रूट होती हैं वह किस में पाई जाती है, चीड़ में, साइकस में या लाइकोपोडियम में या ड्राइप्टो ड्राइप्टोरिस पे, ड्रायोप्टेरिस पे। अगला क्वेश्चन है कि कोरेलाइड जड़ें पाई जाती हैं, तो जो कोरेलाइड रूट्स हैं वह किस में पाई जाएँगी, पाइनस में, साइकस में या लाइकोपोडियम में या ड्रायोप्टेरिस पे। तो किस पे पाई जाती हैं? अगर बात करें हम पाइनस में, तो पाइनस में कौन सी रूट पाई जाती हैं, इसमें तो टेप रूट पाई जाती हैं। और अगर बात करें साइकस में, तो साइकस में कौन सी रूट पाई जाती हैं, तो इसमें कोरेलाइड रूट्स पाई जाती हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी नंबर, कि जो कोरेलाइड रूट्स होती हैं वह किसमें पाई जाती हैं, साइकस में। और बात करें अगर कि लाइकोपोडियम पे, तो लाइकोपोडियम पे कौन सी जड़ें पाई जाती हैं, तो इसमें से इसमें अपस्थानिक जड़ें पाई जाती है, एडवेंशियस रूट पाई जाती हैं।
एडवेंशियस रूट्स पाई जाती हैं किसमें? लाइकोपोडियम पे। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया है? बी नंबर की कोरेलाइड रूट्स जो होती हैं वह किसमें पाई जाती हैं? साइकस में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है कि साइकस रिवॉल्यूटा बहुधा उगाया उगाया जाता है। तो जो साइकस रिवॉल्यूटा है वह किस रूप में उगाया जाता है? औषधि पौधों के रूप में या सजावटी पौधों के रूप में या तेल उत्पादक पौधों के रूप में या काष्ठ उत्पादक पौधों के रूप में? तो सबसे पहले बात करें कि जो साइकस होता है वह किस फैमिली से है? तो जो साइकस होता है वह साइकेडिसी साइकेडिसी फैमिली का है, साइकेडिसी फैमिली से संबंधित होता है। और अगर बात करें कि इसकी कितनी जातियां होती हैं तो साइकेडिसी की यानी कि हंड्रेड, कम से कम हंड्रेड जातियां होती हैं जो किसमें पाई, पूरे विश्व भर में पाई जाती हैं। और अगर बात करें हमारे भारत में, तो भारत में इसकी कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो भारत में इसकी नौ पाई जाती हैं, नौ प्रजातियां पाई जाती हैं। और जो कि इसको किस रूप में उगाया जाता है? तो इसको सजावटी पौधों के रूप में उगाया जाता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number, right. अगले क्वेश्चन की ओर, प्रोफेसर डी डी पंत ने अनवृत बीजी को बांटा है। तो डीडी डीडी पंत के अनुसार जो जिम्नोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म को कितने डिवीजन में बांटा है? फोर डिवीजन में या थ्री डिवीजन में या सिक्स डिवीजन में या एट डिवीजन में? तो जो डीडी पंत है उन्होंने कितने डिवीजन में बांटा है? तो तीन डिवीजन में बांटा है। कितने? तीन डिवीजन में बांटा है। और इस तीन डिवीजन में कितनी क्लास रखे हैं? तो उन्होंने इस इसमें नौ क्लास रखा है, नौ वर्ग में वो डिवाइड किया है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number. अगला क्वेश्चन है अपना कि इन्वर्टेड ओमेगा के आकार के संवहन पुल रिंग पाए जाते हैं। तो जो वैस्कुलर बंडल है वह किसमें पाया जाता है? जो इन्वर्टेड ओमेगा आकार का, साइकस के रेकिस में या साइकस की जड़ में या साइकस के पर्णक में या पाइनस की पत्तियों में। तो किसमें पाया जाता है? तो ये जो पाया जाता है किसमें? साइकस के जो पत्तियां होती हैं, साइकस की पत्तियों के रेकिस में। तो जो साइकस की पत्तियों का रेकिस होता है वह किस आ, किस तरह व्यवस्थित होता है? उसका जो वैस्कुलर बंडल है वह किस प्रकार इन्वर्टेड ओमेगा के आकार के रूप में व्यवस्थित होता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर, कि जो साइकस के रेकिस होते हैं उनके जो वैस्कुलर बंडल होते हैं वो किस आकार में होते हैं? इन्वर्टेड ओमेगा के आकार में होते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर।
अगला क्वेश्चन है कि पाइनस की जड़ में जाइलम का आकार होता है। तो जो पाइनस की जड़ होती है, पाइनस की जड़ में जो जाइलम होता है, जाइलम का आकार किस आकार में हो, किस शेप में होता है? भी शेप में या वाई आकार का या सी आकार का? तो किस आकार में होता है? अगर बात करें कि जो पाइनस की जड़ होती है, जड़ कैसी, किस टाइप की होती है? तो एक्सार टाइप की होती है। इसमें जो पाइनस की जड़ होती है, जड़ कैसी होती है? एक्सार टाइप की होती है। आ, और इसमें जो प्रोटोजाइलम होता है, प्रोटोजाइलम क्या होता है? द्वि भागों में विभाजित हो जाता है, द्वि भागों में विभाजित हो जाएगा और किस शेप में? वाई शेप में का आकार ले लेता है, वाई शेप के जैसी संरचना बन जाती है। तो जो पाइनस की जड़ में जाइलम का आकार होता है वह कैसे हो जाता है? वाई आकार का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर। अगला है कि पाइनस में परागकण किस अवस्था में स्फुटित होते हैं? तो जो पाइनस के पॉलन ग्रेन्स हैं वह किस अवस्था में स्फुटित होते हैं? अगर बात करें कि जो पाइनस में जो अंकुरण होता है तो इसका जो माइक्रोस्पोर का अंकुरण होता है वह कैसे होता है? इन सीटू होता है। कैसे होता है? इन सीटू। पाइनस में माइक्रोस्पोर का अंकुरण कैसे होता है? इन सीटू होता है। ठीक, इन सीटू होता है। और इसमें की जो ये, इसके जो पॉलन ग्रेन्स हैं तो वह किस अवस्था में, तो इसकी चार कोश की अवस्था में डिवाइड हो जाते हैं। किस अवस्था में स्फुटित हो जाते हैं? चार कोश की अवस्था में स्फुटित हो जाते हैं। तो इस पर अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर, सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जो पाइनस की कास्ट है, तो पाइनस की कास्ट कैसी होती है? पिक्नोजिलिक होती है या मैनोजिलिक होती है या इनमें से दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो जो पाइनस की कास्ट होती कास्ट होती है वह कैसी होती है? सघन दारुक होती है या विरल दारुक होती है? इनमें से सभी या दो या कोई नहीं? तो बा, बात करें कि जो पाइनस की कास्ट होती है वह कैसी होती है? तो पिक्नोजिलिक होती है। कैसी होती है? पिक्नोजिलिक होती है, आ, पिक्नोजिलिक तथा मोनोजिलिक होती है। ठीक, पिक्नोजिलिक तथा मोनोजिलिक होती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर, ए अपना इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें कि जो मैनोजेलिक है, तो मैनोजेलिक किसकी होती है? ये साइकस की होती है। ठीक।
पाइनस में पाया जाता है सिर्फ मेल कोन या फीमेल कोन या मेल एंड फीमेल कोन्स दोनों या ऑल ऑफ द अबव। तो जो पाइनस है, पाइनस में क्या क्या कौन सा कोन पाया जाता है? तो अगर बात करें हम जो पाइनस होता है तो पाइनस के प्लांट में पौधे एक ही पौधे में, एक ही पौधे में क्या मेल कोन और उसी में फीमेल कोन, लेकिन जो साइकस का प्लांट होता है ना उसके यानी कि जो, अ, मेल कोन है और ये फीमेल कोन है, ये अलग-अलग शाखाओं में पाए जाएंगे। ठीक, एक शाखा में अगर मेल कोन है तो दूसरी शाखा में क्या होगा, फीमेल कोन होगा। ये किस में होता है, पाइनस में होता है। लेकिन साइकस में क्या होता है कि साइकस में एक ही पौधे में अगर एक पौधे में मेल कोन है तो दूसरे पौधे में क्या होगी, फीमेल कोन होगी। यानी कि इसके लिए अलग-अलग पौधे होते हैं। लेकिन अपन पाइनस में क्या होता है, पाइनस में एक ही पौधे में मेल कोन और फीमेल कोन एक ही पौधे में पाए जाते हैं, लेकिन क्या होता है, अलग-अलग शाखाओं में पाए जाते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, सी नंबर, नर एवं मादा शंकु। ठीक, अगर बात करें अपन साइकस की, लिख देते हैं साइकस में जो मेल कोन है वह अलग पौधे में और फीमेल कोन अलग पौधे में। ठीक, पाइनस है, पाइनस क्या है, वृक्ष है या झाड़ी है या शाक है या इनमें से कोई नहीं। तो बात करें कि जो पाइनस होता है, पाइनस कैसा है, यह एक सदाबहार वृक्ष है। सदाबहार और एक कैसा है, बहुवर्षी वृक्ष होता है। सदाबहार बहुवर्षी मरुद्भिद, मरुद्भिद वृक्ष है। और ये पाया कहाँ जाता है, तो यह उत्तर पूर्वी और उत्तर पश्चिमी हिमालय में, उत्तर पूर्वी और उत्तर पश्चिमी हिमालय में पाया जाता है। तो यह कैसा है, हमारा जो पाइनस है वह कैसा है, एक वृक्ष है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया, ए नंबर।
अगला क्वेश्चन है कि पाइनस के नर युग्मकोद्भिद में प्रोथैलियल कोशिकाओं की संख्या होती है। तो जो पाइनस के नर में जो गैमेटोफाइट्स होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है? जीरो, एक, दो या तीन। तो कितनी होती है? दो होती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? सी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि साइकस के भ्रूण में बीज पत्रों की संख्या होती है। तो जो साइकस का, साइकस में जो भ्रूण होते हैं तो उनके बीज पत्रों की संख्या कितनी होती है? तो देखो साइकस में जो बीज होते हैं तो प्रारंभिक अवस्था में तो कई भ्रूण पाए जाते हैं, लेकिन क्या होते हैं जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो मैच्योर हो जाते हैं तो इसमें केवल कितने भ्रूण बचते हैं? तो इसमें केवल एक भ्रूण बचता है और उसी एक भ्रूण में और बाकी भ्रूण क्या हो जाते हैं? नष्ट हो जाते हैं जब ये मैच्योर हो जाता है। कौन? साइकस। तो जो एक भ्रूण बचता है तो एक भ्रूण में कितने होते हैं जो बीज पत्रों की संख्या होती है? तो बीज पत्रों की संख्या कितनी होती है? दो। कौन कौन से? पहला होता है रेडिकल और दूसरा होता है क्या? प्लूमल, प्लूमोल। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर, कि जो बीज पत्रों की संख्या होती है वो कितनी होती है? दो नंबर, दो होती है। ठीक। पौधों में सबसे बड़ा अंडा पाया जाता है। अगर बात करें कि जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट एग है वह किसका पाया जाता है? साइकस में या पाइनस में या सिकोया में या सिलेजनेला में? तो सबसे बड़ा एग किसका पाया जाता है? तो सबसे बड़ा एग पाया जाता है किसका? साइकस का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि टीक की लकड़ी प्राप्त होती है। जो टीक है, टीक किसको बोलते हैं? टर्मिनेलिया अर्जुना से या टेक्टोना ग्रैंडिस से या टेमेरेंडिस इंडिका से या थूजा से? तो अगर टीक की जो लकड़ी होती है, टीक की लकड़ी किससे प्राप्त की जाती है? सागौन से प्राप्त की जाती है। और सागौन का वनस्पतिक नाम क्या होता है? टेक्टोना ग्रैंडिस होता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? B number. टेक्टोना ग्रैंडिस को ही क्या बोलते हैं? सागौन। और सागौन से ही क्या प्राप्त की जाती है? टीक की लकड़ी प्राप्त की जाती है। राइट। अगला है कि जिम्नोस्पर्म में फल नहीं बनते क्योंकि ये पाए जाते हैं बिना परागण के, बिना निषेचन के, या बीज रहित पौधे, या बिना किसी अंडाशय के। तो जो जिम्नोस्पर्म है, तो जिम्नोस्पर्म में फल क्यों नहीं बनते हैं?
तो देखो क्या होता है कि जिम्नोस्पर्म पौधों में क्या होता है कि उसमें पुष्प ही नहीं बनते हैं। तो जब अगर पुष्प नहीं बना है तो जब पुष्प नहीं है तो उसमें क्या होगा कि उसमें ओवरी भी नहीं होगी। और आप लोग को मालूम ही होगा कि जो फीमेल पार्ट होता है प्लांट का वह क्या कहलाता है, ओवरी कहलाता है। तो जब ओवरी ही नहीं है तो ओवरी नहीं है तो क्या होगा, निषेचन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन ही नहीं होगा। तो जब फर्टिलाइजेशन ही नहीं होगा तो क्या होगा, फल ही नहीं बनेगा, है ना। तो जब फल ही नहीं बनते तथा इनका जो और जो इनका बीज होता है वह कैसा होता है, नेकेड होता है, नग्न होता है, ठीक। तो क्यों नहीं बनते हैं, क्योंकि उसमें पुष्प नहीं बनते, और पुष्प न बनने के कारण क्या होता है, ओवरी नहीं बनती, और ओवरी नहीं बनती तो उसमें फर्टिलाइजेशन, ओवरी ही नहीं होती तो ओवरी नहीं होने के कारण क्या होता है, फर्टिलाइजेशन ही नहीं होता। तो जब फर्टिलाइजेशन ही नहीं होता तो क्या होता है कि वो फल ही नहीं बन पाते हैं। तो इस पे वो राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी नंबर, कि बिना किसी अंडाशय के, राइट। अगला क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन है अनावृत बीजों में भ्रूण पोष होता है। तो जो जिम्नोस्पर्म में एंडोस्पर्म होता है वह कैसा होता है, पॉलीप्लॉइड होता है या ट्रिप्लॉइड होता है या डिप्लॉयड होता है या हैप्लॉइड होता है। तो जो जिम्नोस्पर्म होता है तो जिम्नोस्पर्म कब बन जाता है, यानी कि यह जो जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म है वह कैसे बनता है, यानी निषेचन के पहले ही बन जाता है। तो जब निषेचन के पहले ही बनेगा तो यानी कि मतलब उसमें फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं, तो वह कैसा रहता है, हैप्लॉइड रहता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, डी नंबर, क्योंकि उसमें क्या होता है कि फर्टिलाइजेशन हुआ ही नहीं। और बात करें कि अगर निषेचन के पश्चात बने, लेकिन जो निषेचन के पश्चात किसमें होता है, ये आवृत बीजियों में। आवृत बीजियों में का जो एंडोस्पर्म होता है वह कब बनता है, निषेचन के पश्चात फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है। और अगर फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है तो जो उनका एंडोस्पर्म होता है वह कैसे होता है, तो ट्रिप्लॉयड होता है। ये किसका, आवृत बीजियों का। आवृत बीजों का ट्रिप्लॉयड होता है और अनावृत बीजों का हैप्लॉयड होता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, अपना डी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि उस कुल के पौधे का नाम बताइए जिससे कॉफी प्राप्त होती है। तो कॉफी किससे प्राप्त होती है? तो कॉफी जो है वह रूबिएसी फैमिली के किससे होती है, रूबिएसी फैमिली के कॉफिया अरेबिका से।
रूबिएसी फैमिली के किससे? कॉफी अरेबिका से, कॉफी अरेबिका से प्राप्त होती है। और इसमें जो कैफीन की मात्रा होती है, अगर हम कॉफी में कैफीन की मात्रा प्राप्त जाने तो कितनी होती है? 0.75% से लेकर के 2.25% तक होती है। ठीक, किसमें? यानी कि कॉफी में कैफीन की मात्रा। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, रूबिएसी फैमिली में। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि पेय पदार्थ देने वाला पौधा कॉफिया एविका किस कुल का सदस्य है? तो जस्ट अभी हमने बताया कि जो कॉफिया अरेबिका है वह किस फैमिली से संबंध रखता है, तो वह रूबिएसी। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर, रूबिएसी फैमिली का है। राइट। अगला क्वेश्चन है कि न्यूमेटोफोर एक विशेष प्रकार की परिवर्तित जड़ें हैं जो मदद करती हैं। तो जो न्यूमेटोफोर होती हैं, न्यूमेटोफोर जड़ें होती हैं, वह किस में मदद करती हैं? श्वसन में, वाष्पोत्सर्जन में, या प्रकाश संश्लेषण में, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो क्या होता है कि जो हेलोफाइटिक यानी कि दलदली स्थानों में क्या होता है कि जो जड़ें होती हैं ना, वह क्या होती है, नीचे जाने की बजाय क्या होती हैं, वह गुरुत्वानुवर्ती मतलब प्रति गुरुत्वानुवर्ती यानी कि ऊपर की ओर निकल आती हैं। किसके लिए? रेस्पायरेशन के लिए। रेस्पायरेशन के लिए वह क्या होती हैं, उनकी जड़ें जो होती हैं ऊपर की ओर निकल आती हैं और खूंटी जैसी संरचना बना लेती हैं, जिसको अपन क्या बोलते हैं, ऋणात्मक गुरुत्वाकर्षी बोला जाता है। और इनमें क्या होता है कि इनमें अनेक छिद्र पोर पाए जाते हैं, जिससे वे क्या करते हैं, रेस्पायरेशन करते हैं। तो ये किसमें सहायक होते हैं, रेस्पायरेशन में सहायक होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर। और ये जो न्यूमेटोफोर की जड़ें होते हैं ये कहाँ पाई जाती हैं, तो दलदली स्थानों पे, ठीक, हेलोफाइट्स में। और एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, ये जड़ें कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो राइजोफोरा में, राइजोफोरा और एविसीनिया, और जो ये जड़े के किस प्रकार के प्लांट में, तो मैंग्रोव प्लांट इनको कहा जाता है। क्या? मैंग्रोव प्लांट।
राइट। तो ये किसमें सहायक होती हैं? रेस्पायरेशन पे। इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अब अगली नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो आप लोगों को अगर यदि वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।